स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम करेंगे कक्षा आठ में प्रखर कार्यपुस्तिका गणित का कार्यपत्रक नंबर छत्तीस। तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्रश्न नंबर एक से। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। अ है, एक परिमेय संख्या को ऐसी संख्या के रूप में परिभाषित किया जाता है जिसे p बट्टे क्यू के रूप में व्यक्त किया जा सके, जहां p तथा q पूर्णांक है और q क्या होता है, नॉट इक्वल टू ज़ीरो, मतलब कि जीरो के बराबर नहीं होता है, तो बराबर लिख के बीच में एक डंडा खींच देंगे तो नॉट इक्वल टू हो जाएगा। अगला है बी, वह संख्याएं जिनको गिनने के लिए इस्तेमाल करते हैं वह प्राकृत संख्या कहलाती हैं। अगला है, प्राकृत संख्याओं में जीरो को मिला दे तो क्या हो जाएगा, पूर्ण संख्याएं कहलाएंगी। अगला है, दी गई प्राकृत संख्याएं पूर्ण संख्याएं भी हैं, लेकिन सभी पूर्ण संख्या प्राकृत संख्या नहीं है, क्योंकि प्राकृत संख्याओं में जीरो नहीं आता है। अगला है, निम्न परिमेय संख्याओं के बीच में तीन तीन परिमेय संख्या ज्ञात करनी है। माइनस एक और जीरो के बीच में तीन आएंगी, माइनस एक बट्टे दो, माइनस तीन बट्टे चार और माइनस दो बट्टे तीन। आपको ये नीचे तक लिखना है, मैंने एक ही जगह लिख दिया है। अगला है, माइनस दो और प्लस तीन के बीच में तीन प्राकृत तीन परिमेय संख्या होंगी, माइनस एक, एक और दो। अगला माइनस चार बट्टे पाँच और माइनस दो बट्टे तीन के बीच में माइनस तेईस बट्टे तीस, माइनस बाईस बट्टे तीस और माइनस इक्कीस बट्टे तीस। अगला है माइनस एक बट्टे दो और दो बट्टे तीन के बीच में जीरो, माइनस एक बट्टे तीन और एक बट्टे तीन। अगला है निम्नलिखित में उपयुक्त चिन्हों का प्रयोग करते हुए प्रयोग करें। इनमें से कौन बड़ा है, छः बट्टे पाँच बड़ा है, इसलिए तरफ मुँह कर देंगे। इन दोनों में से कौन बड़ा है, माइनस का चार बट्टे छः बड़ा है। माइनस में क्या होता है, जो छोटी होती है संख्या ज़्यादा बड़ी होती है। अगला देखिए, इन दोनों में से दो बट्टे आठ बड़ा है, इन दोनों में से एक बट्टे चार बड़ा है। अगला है, निम्न परिमेय संख्याओं को निर्देशानुसार अवरोही व आरोही क्रम में जमाना है। पहला देखिए आरोही क्रम, आरोही होता है बढ़ता हुआ क्रम, छोटे से बड़ा, तो माइनस का पाँच बट्टे तीन, माइनस का चार बट्टे तीन, माइनस का दो बट्टे तीन और फिर एक बट्टे तीन। अगला है अवरोही क्रम। अवरोही क्रम क्या होता है, पहले बड़ा आता है फिर छोटा आता है। हमने इसको भी आरोही क्रम में जमा दिया है, तो इसमें आपको ये नहीं लिखना है, इसमें आपको क्या करेंगे, उल्टा कर देना है, आपको इसको उल्टा कर देना है। पहले लिखेंगे सात बट्टे चार, फिर तीन बट्टे चार, फिर माइनस का तीन बट्टे चार और फिर माइनस का नौ बट्टे चार। अगला देखिए अवरोही क्रम है, सबसे बड़ा पहले आएगा एक बट्टे तीन, फिर दो बट्टे तीन, चार बट्टे तीन और पाँच बट्टे तीन। अवरोही क्रम बड़े से छोटा होता है, ध्यान रखिएगा।
अगला देखिए, इसको भी अवरोही क्रम में जमाना है। अवरोही क्रम होता है बड़े से छोटा। इसमें क्या हो जाएगा, माइनस का चार बट्टे पाँच, माइनस का आठ बट्टे पाँच, माइनस का ग्यारह बट्टे पाँच और माइनस का सात बट्टे तीन। इस प्रकार से आपको सॉल्व करना है। सबसे बड़ी राशि पहले आएगी। ये तीसरा प्रश्न आपको चेंज करना पड़ेगा। इसमें जो ये हमने उल्टा कर दिया है इसको, या आरोही क्रम में बता दिया है। अवरोही क्रम में करने के लिए क्या करना है आपको, पाँच बट्टे तीन पहले लिखेंगे, फिर लिखेंगे चार बट्टे तीन, फिर दो बट्टे तीन और फिर एक बट्टे तीन। इस प्रकार से लिखना है, उल्टा कर देना है। आप इन दोनों को उल्टा कर देंगे, दूसरे और तीसरे को जो उत्तर लिखे गए हैं उसको। अगला देखिए, निम्न के मान ज्ञात कीजिए। माइनस का चार भाग चार बट्टे सात गुना में परिवर्तित करेंगे, उल्टा हो जाएगा सात बट्टे चार, चार से चार गया माइनस का सात। इसी प्रकार दूसरा है, गुना कर देंगे तो तेरह बट्टे सात क्या हो जाएगा, सात बट्टे तेरह, तो माइनस का चौदह बट्टे एक सौ उनसठ, एक सौ उनहत्तर। अगला देखिए, माइनस का तीन बट्टे सात है, दो बट्टे एक है ये, तो एक बट्टे दो हो जाएगा, गुना करेंगे माइनस का तीन बट्टे चौदह। अगला देखिए, गुना करना है सिंपल, छः बट्टे पैंतीस उत्तर आएगा। तो बच्चों ये था हमारा आज का कार्यपत्रक नंबर छत्तीस। जुड़े रहिए चैनल से, धन्यवाद।